हेलो फ्रेंद्स वेलकम हेर कैसे हैं आप सब आई होप यू आप यू आप लगों के लिए न्यू पिक पाइल रेडिंग लेकर आज की रिडिंग में हम लोग डिसकस करेंगे कि आपके रिष्टे का क्या फ्यूचर है आपका रिउनियन होगा तो कब तक होगा और नहीं हो पा हो रहा है और आप लोग वाग कर चुके हैं तो कब तक होने वाला है ठीक है इस रिष्टे का क्या फ्यूचर है तो इस पर हम डिसकस करने वाले हैं इस वीडियो में I am damn sure की जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं आपको कहीं ना कहीं आपके रिष्टे के लेकर क्लारेटी मि कि अब ध्यान से देखिए माडिटेट कीजिए और जों सा पाइल आपको अट्राक्ट कर रहा है आपको इसको चूज करना है टाइम स्टेम्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है डिरेक्ली वहां जाए वीडियो को फास्ट फॉरवर्ट कर सकते हैं अपना पाइल चेक कि नेक्स मंदे तक कॉंटेक्ट ना करें ओकी चलिए चलते हैं हम रीदिंग के और वेलकम पाइल वान जीनों ने ये ब्यूटिफूल सा ट्रस्ट का कार्ट जोस किया है जिसमें डिवाइन आपको कह रही है श्रदा और सबरी जिस भी भगवान को मानते हो अगर साय बाबा तो ये एक डिवाइन गाइडन्स है जो डिवाइन आपको आपके रिलेशन के की लिए देना चाहती है कि अगर आप बहुत ताइम से मैनिफेस्ट कर रहे हो और बहुत मेनत कर रहे हो तो ट्रस्ट रखो श्रदा रखो शबर रखो आपको जो रिजल्ट आप डिजर्व करत क्या बताते हैं आपके टारो कार्ट है देट आवर एट ऑफ रोट्स और क्विन अफ रोट्स देखे गाइस हो सकता है एरिज लिए संग्यार आपके पार्टनर है सं मून वीनस राइजिंग साइन में या फिर करिकोन भी हो सकते हैं आप मेंसे कुछ लोग मैं आपको यहां आपको लगता है कि चीजे वार्क कर रही है, बहुत अच्छे से वार्क कर रही है, sometime आपको लगता है कि like मुझे मुझे मूव ओन कर देना चाहिए, यह person तो you know commitment देगा ही नहीं, या अधि union की तरफ बढ़ेगा ही नहीं, या फिर यह person मुझे चाहता भी है या फिर यह मेरा illusion है sometime आपको ऐसा feel हो सकता है trust issue है इस relationship में trust issue यहाँ पर है the tower का card है एक बार यह person आपका trust तोर चुका है third party में जा चुका है या फिर अभी भी आपका partner third party में है कुछ ऐसी situation यहाँ पर दिखाई दे रही है आप लोगों का physical attraction अगर मैं बोलू तो आप लोगों की life में बहुत जादा है that means आपके person आपको लेकर बहुत जादा physically attracted है ठीक है बहुत जदा passionate यह relationship है energy आप दोनों की ही बहुत fast है आप दोनों ही इस रिष्टे में speedly आगे बढ़ना चाहते हो और energy balance नहीं होती है you know तो कहीं न कहीं मनमुटा अगेन आजाते है आपके person बहुत जदा passionate है किसी भी रिष्टे को देकर या फिर किसी good looking personality को देके वो फिसल जाते है वहाँ पे flirt start कर देते है तो प्लीज मुझे next Monday तक आप लोग personal reading के लिए contact ना करें ओके मैं बताना चाहूंगी कि आपके person को you know better, best and better से better, best से best चाहिए अगर best से कुछ best होता है तो उन्हें वो चाहिए और better से better भी कुछ मिलता है तो उन्हें वो चाहिए कुछ ऐसी उनकी feelings है जरूरी नहीं है guys, सबसे सभी चीज़े resonate करें जिससे जितने चीज़े resonate करें उनको आप रख लें, leave the rest and मैं आपको कहना चाहूंगी कि पहले का comparatively आपका रिष्टा थोड़ासा balance हुआ है थोड़ी सी smooth चल रही है, थोड़ी सी hope बन रही है, wish fulfillment की तरफ आप जा रहे हैं, आप union की तरफ जा रहे हैं, reconciliation की तरफ जा रहे हैं and आपके person ने अगर अभी तक commitment नहीं दी है, तो वो बहुत जल्दी commitment देंगे, ठीक है आप trust रखिए, विश्वास रखिए divine पर विश्वास रखिए, खुद पर विश्वास रखिए, rather than की आप इस person पर विश्वास रखिए, या फिर रिष्टे पर विश्वास रखिए, ठीक है and मैं आपको बता दूँ की आप लोगों का reunion इस cards में मुझे दिखाई दे रहा है, even जिन लोगों ने pile 1 चूस किया है उनकी situation कुछ भी हो, लेकिन मैं बता रही हूं कि आप reunion की तरफ चले चाएंगे, आप reunion की तरफ बर चाएंगे, क्योंकि अगर चीजे बहुत ज़्यादा imbalance भी थी, तो आप लोगो खुद फिल कर रहे होंगे कि पेले से balance हो रही है, situation कुछ भी थी, चीजे smooth हो रही है चीजे well balance हो रही है, पेले से manage हो रही है, आप प्लीज इस manage वाली energy में ही रहे है तो बहुत जल्दी आपको commitment भी मिलेगी, आप लोगों का reunion भी होगा, union भी होगा reconciliation भी होगा, marriage भी होगी इस रिष्टे का क्या future है तो 80-90% इस रिष्टे का positive future है, that means आप लोग reunion, reconciliation, marriage इन सब चीजों में दुबारा आ सकते हो लेकिन इसके लिए advice card है कि trust रखो, शरधा रखो, सबर रखो and the source का card, अगर मैं बात करूँ कि ये reunion कब तक possible है, ये marriage कब तक possible है sorry guys, थोड़ा सा मैं distract हो गई थी, तो मैं आपको कहना चाहूंगी कि ये person कब तक आप से reunite करेंगे, कब तक reconciliation करेंगे, marriage करेंगे, तो again मैं बता दूँ कि आपको patiently रहना है, वक्त लगेगा, time लगेगा चीज़े एकदम से नहीं आ रही है, आपके तरफ पेले से काफी smooth चल रही है, आपके life, आप independent हो रहे हो, आप self पे focus कर रहे हो आपके partner से भी हो सकता है, आपको communication मिलना start हो गया हो, थोड़ा response मिलना start हो गया हो अगर start हो गया है, तो please मुझे comment box में बताएं, and कब तक होगा reunion, divine timing, अभी divine timing को आप और मैं predict नहीं कर सकते, divine timing पे होगा आप लोग शरद्धा रख सकते हो, सबर रख सकते हो, ट्रस्ट कर सकते हो अगर आपके intuition कहती है कि reunion ultimately होना है marriage होनी है, commitment मिलनी है reconciliation होना है, तो you are right at your place, आपको मिलेगा and कब मिलेगा ये fix नहीं है, because आप अभी ready हो, हो सकता है, आपका person ready नहीं है हो सकता है, चीजे ready नहीं है divine ready नहीं है, so prayer करते रहे ये, manifest करते रहे ये, trust रखिए शरदा रखिए, सबर रखिए, reunion definitely होगा, union definitely होगा, marriage definitely होगी reconciliation definitely होगा ठीक है, तो पाइलवन जिन्होंने choose किया था, trust का card, उनके लिए ये है मेरी reading I am damn sure कि आपके life में कैसी situation आए, आपको trust रहता है अपने person पर, आपको trust रहता है divine पर, आपको trust रहता है कि चीजे अभी imbalance है लेकिन एक time के बाद balance हो जाएंगी स्मूथ हो जाएंगी, nurturing हो जाएंगी और ये ही सब्र, विश्वास और श्रधा आपकी काम आएगी, जो आपके relationship को improve करेगी, fire sign हो सकते हैं आप ये आपके partner, अगर ये reading आप से resonate की है, तो please मुझे comment box में बताना, for more clarity आप लोग personal reading book करा सकते हो बट one week के लिए मैं available नहीं हूँ next week से मैं restart करूँगी तो बता दूँगी bye for now, have a good day welcome pile to जिनोंने शिल्फ life का काट चूस किया था जिसमें बाबा जी कहते हैं divine कहती है कि हर रिष्टे की हर situation की you know एक life है अगर situation अब बुरी है तो हमेशा वो बुरी नहीं रहने वाली अगर एक टाइम पर बहुत अच्छी थी तो हमेशा वो अच्छी नहीं रहेगी situation change होती है रिष्टे change होते हैं हर एक चीज की जो धर्ती पर जनम लेती है उसके खुद की life होती है अगर उसने बर्त लिया है तो उसका end भी होगा अगर वो आपसे जुड़ी है तो आपसे एक दिन अलग भी हो जाएगी तो इन सब चीजों के लिए आपको ready लेना है यह आपका advice card है और देखते हैं कि आपके tarot cards क्या कहते हैं The Empress, Ten of Roads and Knight of Cups हो सकता है Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Pisces, Scorpio आप हैं या फिर आपके partners हैं मैं बता दूँ कि आप लोग married हो सकते हैं already married हो सकते हैं किसी और person के साथ married हो सकते हैं या फिर मुझे लग रहा है कि आप लोग already married हैं और after that चीजे बिगडी हैं ठीक है हो सकता है कुछ लोगों के तो babies भी हो and you know तब भी separation चल रहा हो reconciliation के कोई उमीद ना दिख रही हो तो मैं आपको बता दूँ कि आपके रिष्टा शुरू तो बहुत अच्छे से हुआ था maximum आप में से आप लोगों की love marriage होई थी बहुत you know आपके person आपको प्यार करते थे चीजे बहुत ही smooth थी चीजे बहुत nurturing थी harmonious life थी सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था फिर एक time पर जाकर पता नहीं क्यों एक अजीब सा stress इस relationship में आने लगा एक person इस रिष्टे से bore होने लगा वो इसमें burden feel करने लगा या फिर हो सकता है कि आपके रहते वो third party situation में चला गया आपको ignore करने लगा आपको वो importance नहीं देने लगा जो इसको देनी चाहिए थी वो कदर आपकी वो नहीं करने लगा जिसकी वज़े से चीजे बिगड़ गई एक time के बाद जो है आप लोग separation phase में आ गई ठीक है मुझे लग रहा है कि आप लोग separation phase में है या फिर अगर आप लोग साथ भी रहते हैं तो आप लोगों के बीच में एक understanding अठी नहीं है बात-बात में arguments हो जाते हैं frustration है boredom है एक person बहुत ही ठका हुआ feel कर रहा है अकेला ही इस रिष्टे में work कर रहा है और दूसरा response नहीं दे रहा है तो overall situation अगर separation में नहीं है तो भी separation जैसी ही है because love, romance, nurturing ऐसी energy मुझे यहाँ पर नहीं दिखाई दे रही है फिलहाल के लिए आप लोगों की तो अगर बात की जाए कि यह situation से आप निकलेंगे या नहीं reconciliation होगा या नहीं ठीक है reunion होगी या नहीं और अगर आप लोग unmarried है तो आपके marriage होगी या नहीं तो आपका card है fighting fighting का card मुझे बताता है कि ठीजे possible है लेकिन आपको इसमें lead लेनी होगी आपको इन चीजों को control करना होगा अच्छे वेसे and you know situation आपके लिए favorable नहीं है fight करके उससे बाहर निकलना होगा then बहुत जल्दी reunion के chances है reconciliation के chances है and marriage के भी chances है जिन लोगों की marriage नहीं हुई है तो definitely आप लोगों की marriage होगी कुछ लोगों के लिए मैं बता दूँ कि यह situation end हो चुकी है अगर यह situation आपको लगता है कि end हो चुकी है तो यह real में end हो चुकी है because 20% लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि आपके इस रिष्टे की life खतम हो चुकी है बट वही 80% लोगों के लिए लग रहा है कि अगर आप इस situation से fight कर लेंगे maturely आगे बढ़ेंगे चीजों को right होने के लिए उनको एक time दे देंगे and बहुत ज़्यादा focus नहीं करेंगे अपने आपको improve करेंगे तो reconciliation के chances है, marriage के chances है, reunion के chances है तो जिनोंने भी shelf life चोज किये थी, उनके लिए थी ये मेरी छोटी सी reading कि आपके रिष्टे में चल क्या रहा है, आपके रिष्टे का future क्या है, reunion होगा या नहीं तो obviously होगा, उसके लिए negativity को remove करना होगा, आपको positive रहना होगा, खुद को improve करना होगा अगर आप लोग married है, and after marriage, after delivery, after your baby separation हुआ है, या फिर before your baby separation हुआ है और baby आपका बाद में हुआ है, तो मैं बता दूँ कि आप अपनी baby के care कीजिए, आप खुद के care कीजिए, दोनों को nurture कीजिए then automatically attraction and होगा उनका law of attraction work करेगा, चीज़े smooth होगी, reconciliation होगा, and बहुत जल्दी आपको positive results मिलेंगे तो ये थी pile two जिन्होंने self life choose की, उनके लिए मेरी छोटी सी reading, I hope कि आपको अच्छी लगी होगी, resonate की होगी, अगर की है तो प्लीज मुझे comment box में बताना for more clarity आप लोग personal readings book कर सकते हो, वो readings paid होती है, बट फिलहाल के लिए one week के लिए मैं readings नहीं ले रही हूँ, next week जब लूँगी तो I will definitely tell you, okay, bye for now, have a good day, take care welcome pile 3, जिनोंने beautiful सा आये, card choose क्या है channel का, I make you a channel of my work, जिसमें से जो card मुझे बताता है कि आप एक soul journey पे हो, soul purpose पे हो, divine की community में आप लोग enter कर चुके हो, आप लोगों की help के लिए बहुत सारे efforts लगा रहे हो, खुद को heal कर रहे हो, अपनी family को heal कर रहे हो, लोगों को heal कर रहे हो, advice भी आप लोगों के लिए ही है कि आप इस channel पे continuously work करते रहे हैं, और देखते हैं कि tarot cards का कहते हैं, eight of swords, six of swords and wheel of fortune, right, तो मैं आपको बता दूँ कि हो सकता है Gemini, Libra, Aquarius, या फिर Taurus, Virgo, Capricorn आप हैं या फिर आपके partner है, sun, moon, venus, rising sign में, वहीं मैं आपको ये भी बताना चाहू सकते हैं, अगर sign आपके match कर जाते हैं, तो आप उसको bonus way में ले सकते हैं, बट ऐसा नहीं है कि पूरी वीडियो आप से resonate कर रही है, और जास साइन resonate कर रहे हैं, तो आपको लगेगी आपके लिए नहीं है, मैं हमेशा कहती हूँ general reading है, जितनी resonate करें, रखने और ना resonate करें, ज एक time था जब आप बहुत बंदा हुआ फिल कर रहे थे, emotionally, mentally, physically and इतने down हो गए थी, आपके energy इतनी low हो गई थी, आप चाहकर भी खुद को एक बहुत बुरी situation थी, जिससे आप बाहर नहीं निकाल पा रहे थे, लेकिन देन आपको, you know, realization हुआ, divine से आपका connection बना, divine channel में आप लोग आ गए, and after that, आपको abundance मिली, आपने लोगों की भलाई के लिए work करना start किया, charity करनी start करी, and you know, abundance के बाद, आपने, जिन लोगों को, जिन चीजों की जरूर थी, maybe उनको चीजे provide भी कर आई है, and अब ये wheel of fortune आपके favor में है, that means, आप लोग already feel कर रहे होंगे, कि जितनी bad situation past में थी आपके relationship की, उतनी up नहीं है, and आप ये intuitively check कर सकते है, even check कर रहे होंगे, कि आपके relationship का future बहुत ही bright है, right, आप लोग soulmate हो सकते है, twin flames हो सकते है, बहुत intense feelings हो सकती है, आपके एक दूसरे को लेकर, and you know, आपके relationship में equal give and take नहीं था, आपके person ने आपको attention नहीं दी, ignore किया, and clarity भी नहीं दी, आप बहुत जादा overthink करते रहें, लेकिन कोई dessert नहीं मिले, but अब आप intuitively काफी smart हो गए है, आप अपने intuition से ये चीज़ चेक कर सकते हैं, कि आपका future क्या है, and पहले से आपके रिष्टा बहुत अच्छा हो रहा है, और abundance आ रही है, आप independent हो रहे है, and आप उ की energy, और मैं बताओं कि आपके relationship का क्या future था, तो क्या future होगा, sorry, तो past कुछ भी हो, past even मुझे लग रहा है कि जिसमें आप बहुत बंदा हुआ फिल कर रहे थे, depressed फिल कर रहे थे, sad फिल कर रहे थे, लो फिल कर रहे थे, but धीरे धीरे situation आपकी balance हो रही है, रिष्टा आपका पेले से सही हो रहा है, and in future चीजे पूरी तरह से आपके favor में हो जाएंगी, and wheel of fortune के साथ ही, आप reunion, marriage, reconciliation की तरफ आगे बढ़ेंगे, and ये relationship बहुत healthy होगा, wealthy होगा, जिसमें आप दोनों ही independent होगे, दोनों ही आप बहुत understanding होगे, आप दोनों ही बहुत spiritual होगे, आप दोनों ही बहुत भगवान में विश्वास रखने वाले होगे, या फिर साइ बाबा जी को आप दोनों ही मांगते होगे, ठीक है, and आप लोगों का next card है, past lives, ठीक है, तो मैं आपको बता दूँ कि आपके reunion में अभी भी एक blockage है, और वो blockage है past life, अगर आप past life के बारे में बहुत ज़ दोस्ते हैं कि जब आप real में एक ऐसी situation में थे जो आपके लिए बहुत बुरी थी, तो आपको situation से निकलना है, अगर आपके person past life से, you know, past life के wound से परिशान है, तो उनको भी heal करना है, कि जो हुआ, वो हुआ, वो पास life थी, और अगर आपके person की वज़े से past life में दुख हुआ हैं आपको, और अब वो सारी चीजों को sort out करना चाहते हैं, तो आपको intuitively पता चल जाएगा, कि आपको उसको accept करना है या नहीं, और अगर आप accept कर रहे हैं, तो past life की चीजों को भुला कर उन्हें forgive कर दीजिए, और एक रिष्टे की नई शुरवात कीजिए, तो बहुत ही beautiful cards हैं, आपके बहुत ही beautiful reading है, आपकी past life को, और especially बुरी past life को जादा remind मत कीजिए, जिनों ने भी आपको directly indirectly hurt किया है, उन्हें forgive कर दीजिए, और अगर कोई बुरी memory आती भी है, तो उसको एक paper में लिखके जला कर flesh out कर दीजिए, बार बार कीजिए, अगर एक बार में नहीं वो memory जा रही है, वो बहुत जल्दी चली जाएगी, आप लोग डिवाइन के बहुत नियर है, you know, साइं बाबाजी के बहुत नियर है, वो आपको bless कर रहे है, day by day आप abundant हो रहे है, आप independent हो रहे है, आप spiritual हो रहे है, आप संसकारी हो रहे है, आप बड़ों का समान कर रहे है, human beings की बहुत हल्प कर रहे है, and you know, आपका future बहुत ब्राइट है, आपका reunion, reconciliation, marriage, कोई रोकी नहीं सकता, तो इस रिष्टे का future बहुत ही ब्राइट है, ब्लोकेज है, जसको आपको, you know, heal करना है, और उन वूंट से बहार निकलना है, रस्ट, each and everything is very good, and may God bless you everyone, bye for now, I hope कि आपस से resonate की होगी, आपको clarity मिली होगी, अगर मिली है तो comment box में बताओ, have a good day, take care, bless you everyone.